Hello friend, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे बैंक निफ्टी का एनालिसिस फॉर नेक्स्ट वीक। तो लास्ट trading सेशन फ्राइडे के दिन हमने बैंक निफ्टी में अच्छी खासी रिकवरी देखी और बैंक निफ्टी क्लोज हुआ है 36,421 पे, लगभग 1200 पॉइंट के गेन के साथ, लगभग 3.4% ऊपर बंद हुआ है थर्सडे के क्लोजिंग के ऊपर 3.4%। तो यहाँ जो है तो यहाँ नीचे के लेवल से हमने अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग देखी और ये कंटिन्यू भी हो सकती है। तो चलो देखते हैं कि चार्ट पे अभी बैंक निफ्टी कैसा लग रहा है और नेक्स्ट वीक के लिए हमारी बैंक निफ्टी में क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है और क्या ट्रेड पॉसिबल ट्रेड हो सकते हैं और क्या टारगेट और क्या स्टॉप लॉस होंगे। तो शुरू करते हैं मंथली चार्ट से। तो मंथली चार्ट पे आप देख सकते हो कि बैंक निफ्टी जो है तो लगभग ट्रेड कर रहा है इस महीने के लिए 4.5% नीचे, लगभग 1700 पॉइंट के लॉस के साथ। तो हमने ऊपर के लेवल से अच्छी खासी सेलिंग देखी, प्रॉफिट बुकिंग देखी, वो ऑलरेडी एक्सपेक्टेड थी। जैसे मैंने कहा था कि यहाँ जो है तो हम फ्लैट हो रहे हैं, तो यहाँ ऊपर सेल ऑन राइज मार्केट रहेगा और ऊपर के लेवल से हमने अच्छा खासा प्रॉफिट भी आते हुए देखा। इस वीक का, इस मंथ का जो हाई है वो है लगभग 40,000 के अराउंड और लो है 35,000 के अराउंड। तो लगभग 5,000 पॉइंट का अप्रोक्सीमेटली ऑलरेडी रेंज देख चुके हैं, तो वो आपको दर्शाता है कि मार्केट में कितनी वोलेटिलिटी है। और यहाँ मंथली चार्ट पे मुझे लगता है कि हम लॉन्ग टर्म करेक्शन में जा रहे हैं और यहाँ नीचे बैंक निफ्टी के जो medium to longer term target रहेंगे, करेक्टिव टारगेट, वो रहेगा 32,500 से लेकर 29,500 तक। अगर डीपर करेक्शन आता है तो 29,500 तक जाएंगे। अगर बहुत ही कंडीशन वर्स हो जाती है, वॉर बहुत दिनों तक चलता है या फिर मल्टीपल कंट्रीज इन्वॉल्व हो जाती है या फिर मेजर सिटीज़ में अटैक हो जाता है या फिर उनको डैमेज हो जाता है, तो हम 24,000 तक भी जा सकते हैं उस सिनेरियो में। उसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है, मगर कह नहीं सकते क्योंकि वॉर जो है तो एक डायनामिक सिचुएशन रहती है और उसके आउटकम किसी को पता नहीं रहते हैं। मोस्ट ऑफ the time जो है तो कुछ अच्छा होने से पहले बहुत बुरा हो जाता है वॉर में, तो उसके वजह से वोलेटिलिटी ट्रिगर हो सकती है और यहाँ जो है तो अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकता है इन्वेस्टर की तरफ से। तो नीचे जो टारगेट रहेंगे अभी फिलहाल करंट चार्ट के हिसाब से वो रहेंगे 32,500 से लेकर 29,500। डीपर करेक्शन आता है तो 29,500 को देखने को मिलेगा। अगर एक लाइटर करेक्शन या फिर वॉर के वजह से थोड़ा सा करेक्शन कंटिन्यू रहता है तो हम 32,500 तक भी जा सकते हैं। करंट लेवल है 36,500 के अराउंड। अभी देखते हैं वीकली चार्ट। तो वीकली चार्ट पे आप देख सकते हो कि इस वीक हम लगभग 3.11% नीचे बंद हुए, लगभग 1200 पॉइंट डाउन बंद हुए बैंक निफ्टी पे। और यहाँ जो है तो वीकली चार्ट पे अभी करेक्टिव ट्रेंड शुरू हो चुका है। यहाँ जो है तो बहुत डीपर जा सकता है और जैसे मैंने कहा था कि 29,500 आ सकता है, तो वो क्लियरली दिख रहा है कि वीकली चार्ट के अनुसार हम उस लेवल की तरफ जाएंगे शायद। तो यहाँ <clears throat> ऊपर जो लेवल है वो है 37,350 का, उसके अराउंड अगर बैंक निफ्टी आता है तो आपको शॉर्ट जाना चाहिए एक 200-300 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ। आपका जो टारगेट रहेगा नीचे वो रहेगा लगभग 35,200, उसके बाद में 33,200। तो यहाँ मल्टीपल डाउन साइड टारगेट है और यहाँ अभी जो मीडियम टर्म स्ट्रेटजी रहेगी वो सेल ऑन राइज ही रहेगी with a strict stop loss. Volatility at the peak रहेगी क्योंकि विक्स बढ़ चुका है, तो यहाँ trading करना भी इतना आसान नहीं होगा, मगर एक आपको साइड चूज करनी पड़ेगी। मेरे हिसाब से जो बेरिश साइड है वो विन करेगी इस सिचुएशन में, तो आपको sell on rise strategy use करनी चाहिए। यहाँ हमारा जो वीकली के हिसाब से टारगेट आता है, पहला टारगेट रहेगा 35,200, जो अभी जो लो लगाए हैं बैंक निफ्टी में सेम लो है, उस लो को हम फिर से टच कर सकते हैं। अगर वो लो टूट जाता है तो फिर उसके बाद में 33,200 के लेवल हमें देखने को मिल जाएंगे। अगर और डीपर करेक्शन आता है तो 29,500। तो करंट लेवल से बैंक निफ्टी जो है तो लगभग 6 से 7 हज़ार पॉइंट गिर सकता है अगर ये वॉर कंटिन्यू रहा और जो कंडीशन है वो वर्स होती रही दिन ब दिन। तो यहाँ वीकली चार्ट पे सेल ऑन राइज व्यू रहेगा। मंथली चार्ट पे हमने देखा है कि लॉन्ग टर्म करेक्शन ट्रिगर हो चुका है। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे हम जो है तो मैंने जैसे कहा था कि हम 200 डेज एवरेज जो है तो एक इवेंट पे तोड़ेंगे और अच्छे खासे वॉल्यूम और प्राइस एक्शन के साथ तोड़ेंगे, तो हमने ऑलरेडी देख चुके हैं। अभी वहाँ से जो है तो शॉर्ट कवरिंग आ चुकी है। यहाँ जो है तो दोनों तरफ की मूव आ सकते हैं। तो अभी ये जो है तो आपको अगले हफ्ते के लिए देखना है, अगर 36,300 के ऊपर बैंक निफ्टी सस्टेन करता है तो ये शॉर्ट कवरिंग कंटिन्यू रहेगी और ये जाएगी लगभग लेकर उसको 37,300 से लेकर 500 के लेवल की तरफ। तो उन लेवल को यूज़ करना चाहिए एज अ सेलिंग अपॉर्चुनिटी। अगर उन लेवल पे आप सेल करते हो तो आपका स्टॉप लॉस रहेगा 38,000 और नीचे जो टारगेट बनेंगे वो टारगेट बनेंगे 36,300 और फिर से जो है तो लगभग 35,200 की टारगेट आपको शॉर्ट टू मीडियम टर्म में देखने को मिल सकते हैं। अगर मार्केट मंडे के दिन अगर इसके नीचे खुलता है और नीचे ट्रेंड करता है तो हमारा जो टारगेट रहेगा वो रहेगा 34,000 का, और ये जो टारगेट है ये इमीडिएटली आ सकता है क्योंकि जिस तरह से वोलेटाइल मार्केट और जिस तरह से इवेंट पैन आउट हो रहे हैं तो मुझे आश्चर्य नहीं होगा कि हम जो है तो एक ही दिन में 1000-2000 पॉइंट ऑलरेडी देख चुके हैं। यहाँ जो है तो हमने लगभग 2700 पॉइंट का फॉल देखा था, वहाँ से थोड़ा सा रिकवर होके बंद हुआ था। तो यहाँ ऑलरेडी आप देख सकते हो कि एक्सपायरी के दिन हमने 2200 पॉइंट का फॉल देखा था, थोड़ा सा नीचे के लेवल से रिकवर हुए, इसलिए हमें थोड़ा सा कम दिख रहा है, नहीं तो यहाँ लगभग 2700 पॉइंट हम नीचे ट्रेड कर रहे थे। <clears throat> तो यहाँ इस सिचुएशन में 2000 2500 पॉइंट कोई बड़ी बात नहीं होगी बैंक निफ्टी के लिए। और यहाँ जो है तो हम अगर 36,300 के नीचे सस्टेन करते हैं तो मेरा टारगेट रहेगा 34,000 का। तो और उसमें जो स्टॉप लॉस रहेगा वो स्टॉप लॉस रहेगा आपका लगभग 36,800 का। तो 500 पॉइंट का स्टॉप लॉस है और जो टारगेट बनता है उस सिनेरियो में वो लगभग 2500, 2000 से 2500 पॉइंट का रहता है। तो अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड है।
बड़े स्टॉप लॉस रहेंगे क्योंकि वोलेटाइल मार्केट है, तो इसीलिए डीपर स्टॉप लॉस रखने पड़ेंगे और वो ट्रिगर होने की भी ज़्यादा आशंका है क्योंकि दोनों तरफ के मूव आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए मेरी सलाह रहेगी कि जो छोटे ट्रेडर हैं वो सिर्फ वेट एंड वॉच करें, मज़ा ले मार्केट का। बाकी आप जो है तो फिजिकल ट्रेड में एंटर मत कीजिए। अगर करना है आपको तो ऑप्शन के साथ करना है, वो भी बहुत रिस्की है क्योंकि अभी जो विक्स बढ़ा है उसकी वजह से आपके ऑप्शन प्रीमियम बहुत महंगे हो चुके हैं, तो वो भी इतना ईजी नहीं होगा। <clears throat> और आपको जो है अगर ट्रेड करना है तो आपको एट the money या फिर in the money put option या कॉल ऑप्शन के जरिए ट्रेड करना होगा, वो तो उससे भी महंगा है और रिटेलर उसको हाथ लगाना पसंद नहीं करते। तो आपके लिए यही अच्छा रहेगा कि आप जो है तो मार्केट से दूर रहें। अगर ऊपर के लेवल पे आता है मार्केट तो यहाँ बिल्कुल हम शॉर्ट करेंगे विथ 38,000 का स्टॉप लॉस। यहाँ आपको मंडे के दिन देखना है कि 36,300 का लेवल बैंक निफ्टी क्या करता है। अगर उसके ऊपर सस्टेन करता है तो हम शॉर्ट कवरिंग रैली जो है तो कंटिन्यू देखेंगे, हो जाएगी 37,500 की तरफ। अगर मार्केट उसके नीचे खुलता है तो हो सकता है कि हम जो है तो मंडे के ही दिन शायद 34,000 का भी लेवल देख सकते हैं ऑन इवेंट, या फिर जो शॉर्ट कवरिंग थी वो खत्म होने के बाद फ्रेश शॉर्ट जो है तो फिर से मार्केट में बन सकते हैं। और जिस तरह से FII cell कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि DII ज़्यादा दिनों तक उन्हें झेल पाएंगे। और एक बार बायर्स गायब हो गए मार्केट में कि उसके बाद जो है तो मार्केट अपने आप ही गिरने लगता है, क्योंकि वहाँ जो है तो मार्केट में डिमांड ही नहीं रहती, सप्लाई जो है थोड़ा सा भी सप्लाई है तो मार्केट उसके प्रेशर के अंडर क्रम्बल हो जाता है और आपको जो है तो अच्छे खासे नीचे के लेवल देखने को मिलते हैं। तो यहाँ इंटरेस्टिंग होगा। हम जो है तो लक्ष्मण रेखा पे खड़े हुए हैं, उसके ऊपर बंद हुए हैं, मगर देखना होगा कि ओपनिंग कैसे रहती है मंडे की। SGX Nifty तो ऊपर बंद हुआ है, मगर बोल नहीं सकते ये दो दिनों में कुछ वॉर में कुछ बहुत ही ड्रास्टिक चेंज हो गए हैं या फिर कुछ ही डेंजरस स्टेप उठाए रशिया ने, तो उसकी वजह से आपको जो है तो दूसरे साइड की ओपनिंग भी देखने को मिल सकती है। और ये जो जैसे मैंने कहा कि जो वॉर की सिचुएशन रहती है वो बहुत डायनेमिक रहती है, मिनट मिनट पे जो है तो चेंजेस होते रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग मार्केट जो है तो रिएक्ट करते रहता है। तो यहाँ मेरा व्यू बेयरिश ही रहेगा। हम जो है तो अगर ऊपर का लेवल मिलता है तो वह भी फिर से बेचने की कोशिश करेंगे और इन the money put जो है तो बाय करने की कोशिश करेंगे। अगर मार्केट मंडे के दिन इसके नीचे खुलता है तो हम जो है तो 36,300 का पुट लेना पसंद करेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा 50% का और टारगेट मुझे लगता है कि उसमें आपको 2x 2.5x target देखने को मिल सकते हैं। जो फ्यूचर ट्रेडर है उन्हें भी अच्छा खासा वहाँ जो है तो लगभग 500 पॉइंट का रिस्क रहेगा और टारगेट आपके रहेंगे 2000 से 2500 पॉइंट के। तो I hope so कि जो एनालिसिस है आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको जैकपॉट फ्यूचर और ऑप्शन कॉल चाहिए तो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप वहाँ जाकर डिटेल पढ़िए और चाहे तो आप मेरे सर्विस को सब्सक्राइब कर सकते हो। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.